हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश की Counselling जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि छात्र बहुत लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे कि कब उत्तर प्रदेश की Counselling का नोटिफिकेशन आए और हम उसका रजिस्ट्रेशन करें, क्योंकि उत्तर प्रदेश स्टेट बहुत लेट हो चुका है अगर हम अदर स्टेट के कंपैरिजन में देखें तो, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी स्टेट ने अपने रजिस्ट्रेशन बहुत पहले स्टार्ट कर दिए थे, लेकिन उत्तर प्रदेश ने अभी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किए हैं। आज इसका नोटिफिकेशन आया है, ठीक है। यहाँ तक बात आ गई कि इसके फेक नोटिफिकेशन सर्कुलेट होने लगे सोशल मीडिया पर, ठीक है। और फेक नोटिस जब भी सर्कुलेट होते हैं या तो बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है उस चीज़ को लेकर के तभी, ठीक है। इसके लिए मैं आपको डाउट जो छात्रों का था वो मैं कल ही क्लियर कर चुका था, ठीक है। अभी मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, registration NEET UG 2022 first round counselling time schedule, ठीक है। इस बार उत्तर प्रदेश की Counselling में बहुत बड़े चेंजेस हुए हैं, ठीक है। आपको किन किन गलतियों को Choice Filling के दौरान ध्यान रखना है, ठीक है, आपको वो ध्यान बताऊंगा मैं कि आपको, क्योंकि देखिएगा लास्ट ईयर बहुत बच्चे उस चीज़ को गलती किए थे। मैं चाहता हूं कि आप इस बार गलती बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। आपका शेड्यूल जो है, आपके पास बहुत समय है, तो इसलिए आप बिल्कुल भी फालतू का ज़्यादा जो है जल्दीबाजी ना करते हुए आराम से Choice Filling कीजिएगा, चॉइस रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, ठीक है। देखिएगा, मैं आपको सबसे पहले इसका शेड्यूल बताता हूँ, उसके बाद आगे डिटेल पर बात करेंगे। MBBS BDS के लिए Counselling कराई जा रही है, ध्यान रखिएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ प्रारंभ होने की तिथि आज 22 अक्टूबर है और आज से इसके 2 बजे से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है और 28 अक्टूबर तक 2 बजे तक इसके रजिस्ट्रेशन होंगे, ठीक है। इसका जो शुल्क है, रजिस्ट्रेशन फीस जमा करने की लास्ट डेट है वो भी 28 अक्टूबर रखी गई है, ठीक है। सिक्योरिटी मनी आपकी जो जमा की जाएगी वो भी 30 अक्टूबर तक की जाएगी, ठीक है। उसके बाद स्टेट मेरिट लिस्ट जो घोषित होगी उसकी संभावित तिथि 29 अक्टूबर है। Choice Filling की जो तिथि है वो 1 नवंबर से लेकर के 4 नवंबर के बीच दोपहर 2 बजे तक आप इसकी Choice Filling कर सकते हो, ठीक है। Choice Filling के बारे में मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। परिणाम इसका रिजल्ट जो आएगा वो 4 या 5 नवंबर को इसका रिजल्ट आएगा। आवंटन पत्र डाउनलोड करने एवं प्रवेश लेने की जो तिथि होगी, आपका जो अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना और एडमिशन लेना, जो भी कॉलेज अलॉटमेंट आपका किया जाएगा वो 7 नवंबर से लेकर के 11 नवंबर के बीच आप कर सकते हो, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर जो चेंजेस किए गए हैं उसके बारे में मैं आपको बता दूं थोड़ा सा, उसके बाद Choice Filling के बारे में बात करेंगे। सबसे बड़ा चेंजेस इस बार ये है, पहले क्या होता था कि सबसे पहले आप ये जान लीजिएगा कि उत्तर प्रदेश में आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हो तो आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो, ओपन स्टेट है एक उत्तर प्रदेश स्टेट, ठीक है।
दूसरा यहाँ पर यह है कि पहले क्या होता था कि हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाते, वहीं पर हम एक जो नोडल सेंटर बने होते थे, नोडल सेंटर पर ही हम जो है डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू ले जाते थे अपनी धनराशि, ठीक है। डिमांड ड्राफ्ट आपको ले जाना पड़ता था, लेकिन इस बार ये चेंजेस किया गया है, ठीक है। इस बार चेंजेस किया गया है कि आपको कोई भी नोडल सेंटर पर नहीं जाना है, केवल और केवल आपको ऑनलाइन ही इसकी मनी सबमिट करनी पड़ेगी। Counselling हेतु पंजीकरण शुल्क जो है इसका दो हज़ार रुपया ऑनलाइन जमा करना पड़ेगा। Counselling में प्रतिभाग करने वाले राजकीय क्षेत्र में एमबीबीएस एवं बीडीएस, अगर आप गवर्नमेंट एमबीबीएस बीडीएस मतलब उत्तर प्रदेश के डोमिसाइल कैंडिडेट, उनके लिए तीस हज़ार रुपये की सिक्योरिटी मनी जमा करनी होगी। किसी भी नोडल सेंटर पर आपको जाना नहीं है। पहले नोडल सेंटर पर जाना होता था, लेकिन इस बार कोई भी नोडल सेंटर नहीं बनाया गया है। आपको जो सिक्योरिटी मनी जमा करनी है वो ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन के दौरान जमा करनी पड़ेगी। अगर आप प्राइवेट कॉलेज लेना चाहते हैं एमबीबीएस, ठीक है, चाहे आप उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट्स हो चाहे अदर किसी और स्टेट के स्टूडेंट हो, तो आपको दो लाख रुपए की सिक्योरिटी मनी जमा करनी होगी। अगर आप प्राइवेट बीडीएस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एक लाख रुपए की आपको सिक्योरिटी मनी जमा करनी पड़ेगी। दिव्यांग दिव्यांगजन जो कैंडिडेट हैं उनके दिव्यांगता प्रमाण पत्र भारत सरकार द्वारा निर्धारित केंद्र द्वारा जारी प्रारूप की ही मान होंगे। इसके लिए MCC ने भी नोटिफिकेशन रिलीज़ किया था, ठीक है। तो ये सब चीज़ ध्यान रखिएगा। जो स्टूडेंट्स Choice Filling करेंगे उनको क्या ध्यान में रखना है कि Choice Filling के दौरान देखिए लास्ट ईयर बहुत बच्चों ने गलती की थी और ऑल इंडिया कोटा के 15% जो Counselling हुई थी ROUND-1 की अभी 2022 की, उसमें छात्रों ने बहुत गलती की थी। तो मैं चाहूँगा कि आप सभी वो गलती बिल्कुल भी ना करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसकी जो Preference List है, ठीक है, वो Preference List मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा उत्तर प्रदेश स्टेट की कि आपको रैंकिंग वाइज कौन-कौन से कॉलेज Choice Filling में डालने हैं, ठीक है। टेलीग्राम पर मैं इसकी पीडीएफ शेयर करूंगा, लिंक टेलीग्राम की डिस्क्रिप्शन में है, या Technical Hindi Guruji सर्च करिएगा टेलीग्राम पर, वहां से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें। इसकी Preference List में दे दूंगा उत्तर प्रदेश की कि Choice Filling के दौरान आपको टॉप टू बॉटम कॉलेज डालने हैं। जब भी आप Choice Filling करें तो ये ध्यान रखें कि आपको जो कॉलेज में जाना है वो पहले डालें, ठीक है। मतलब टॉप रैंक के कॉलेज पहले, तो top to bottom ranking wise मैं आपको Preference List दे दूंगा, वो आपको डालनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स छात्र गलती क्या करते थे, इस बार भी बहुत छात्रों ने ऑल इंडिया कोटा के फर्स्ट राउंड में गलती की थी और मेरे को बोलते हैं बाद में कि सर हमको कॉलेज नहीं मिला, हमसे जिनकी कम रैंक थी उनको कॉलेज मिल गया। तो उनकी गलती क्या थी कि उन्होंने क्या हुआ था कि चार चार पाँच पाँच कॉलेज केवल Choice Filling में डाले थे, ठीक है। आपके जितने भी मार्क्स हैं, सपोज that आपके 600 मार्क्स हैं, तो उन्होंने क्या किया था केवल चार Choice Filling डाली थी। अरे भाई चार Choice Filling क्यों डाली, आपके पास जब इतना मौका है कि आप सभी Choice Filling भर सकते हो, 200 300 Choice Filling डाल सकते हो, तो चार ही Choice Filling क्यों डाली।
सभी स्टूडेंट जो Choice Filling करेंगे ध्यान रखिएगा कि आपको जो Choice Filling करनी है सभी Choice Filling करनी है, जितने भी कॉलेज हैं उसमें आपको देखना है कि हमको कौन-कौन से कॉलेज में जाना है, वो कॉलेज पहले डालिएगा, ठीक है। आपको मान लीजिएगा एक नंबर पर वो कॉलेज डालना है जिसमें आपको अगर कॉलेज मिला तो आप संतुष्ट हैं पूरी तरह से उससे। उसके बाद अगर आपको फर्स्ट रैंक का कॉलेज नहीं मिला तो दूसरा कॉलेज डालिएगा कि अगर ये नहीं मिलता तो इसमें जाएंगे हम, ठीक है। तीसरा डालिएगा। तो आपकी कुछ तो डिमांड होगी कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो top to bottom Choice Filling डालिएगा। बाकी रैंकिंग बाई Preference List में अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा कल तक, ठीक है। तो आपको इन सब चीज़ों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी यहाँ पर जो है एडमिशन ले सकते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बात और ध्यान रखनी है कि ऑल इंडिया कोटा तो जो Choice Filling होता है फर्स्ट राउंड का और जो रिजल्ट आता है तो वो एक फ्री एग्जिट होता है, लेकिन उत्तर प्रदेश स्टेट का जो ROUND-1 होता है वो फ्री एग्जिट बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर यहाँ पर सीट मिलने के बाद आपने एडमिशन नहीं लिया तो आपकी जो सिक्योरिटी मनी है उसको जब्त कर लिया जाएगा और फिर अगर आप दोबारा से Choice Filling करते हो, सेकंड राउंड में जाते हो, तो फिर से आपको सिक्योरिटी मनी जमा करनी पड़ेगी, ध्यान रखिएगा। तो सोच समझकर अपनी Choice Filling को Preference List में डालिएगा। इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। बाकी अगर आपको कुछ भी पूछना हो या मुझसे कुछ छूट, छूट गया हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, फ्री ऑफ कॉस्ट Counselling के लिए हर अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। आपका जो भी डाउट हो इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो।